सो हेलो दोस्तों, एक बार आपका फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर और मैं हूं दलेर सिंह। आज मैं बात करना चाह रहा था कि हम डबल बेड का कंबल धोने के लिए कौन सी मशीन लें। मशीन की डेमो मैंने आपको दे दी है, Samsung की 16 किलो की वॉशिंग मशीन है। अगर आपने नहीं देखी तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और आई बटन में भी मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं। Samsung की 16 किलो की मशीन काफ़ी अच्छा बड़ा टब है, उसमें आप डबल बेड का कंबल भी वॉश कर सकते हैं। तो डबल बेड का कंबल को सही तरीके से कैसे धोया जा सकता है जिससे कि आपकी मशीन भी ख़राब ना हो और आपका जो डबल बेड का कंबल है वो भी वॉश हो जाए। सो, जो चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जा सके। सो, देरी ना करते हुए आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो और आपको मैं बताता हूं कि कैसे सही तरीके से हम डबल बेड के कंबल को वॉश कर सकते हैं जिससे मशीन को भी नुकसान ना हो और आपका काम भी हो जाए। शुरू करते हैं वीडियो। बड़ी मशीन इसीलिए लेते हैं कि हम यहाँ पर बेड का कंबल, बेडिंग, बेड का, तो क्या हम इस मशीन में बेड का कंबल वॉश कर सकते हैं? सो, जी हाँ, आप इस वॉशिंग मशीन में बेड का कंबल भी वॉश कर सकते हैं। यहाँ पर हमें ऑप्शन भी कंपनी दे रखा है, देखिए बेडिंग के लिए ये रहा। अब लोग सोचते हैं कि हमें डबल बेड का कंबल वॉश करना है, बहुत बड़ा होता है। सबसे पहली बात है कि ये मशीन है 16 किलो की, टब का साइज बहुत ही बड़ा है देखिए। सो, आपका इसमें बेड का कंबल डेफिनेटली आ जाएगा, लेकिन वॉश कैसे करना है वो आपको मैं एग्जैक्ट बताऊंगा, क्योंकि लोग बड़ी सारी गलती करते हैं जिससे कि मशीन में दिक्कत आनी शुरू हो जाती है। डबल बेड के कंबल को हम ज़्यादातर सिर्फ एक या दो बार वॉश करते हैं सीजन में, सर्दियों में। सो, वो भी आपका काम होने वाला है, अभी आपको मैं बताऊंगा वो कैसे हम कर सकते हैं। देखिए डबल बेड के कंबल जो कि हम बेड पे ज़्यादातर रखते हैं वो ज़्यादा गंदे नहीं होते, वो ऐसे नहीं है कि गलीचे की तरह होते हैं, वो ज़्यादा गंदे होते हैं। तो आपने डबल बेड का कंबल है या सिंगल बेड का कंबल है उसको फोल्ड करना है राउंड शेप के अंदर। मैं आपको अभी साइड में एक फ़ोटो भी दिखा देता हूँ, इस टाइप से आपने फोल्ड करना है। तो राउंड शेप में फोल्ड करने के बाद आपका इस टब के अंदर डायरेक्ट ऐसे डायरेक्ट सीधा रख दीजिए, ठीक है। उसके बाद उसको वॉश कीजिए, क्योंकि डबल बेड का कंबल ज़्यादा गंदा नहीं होता, हल्की डस्ट होती है, ठीक है। हल्की डस्ट और जो वॉशिंग क्वालिटी है वो आपको अच्छी मिल जाएगी इस शेप में रखने से। दूसरा सबसे बड़ा फ़ायदा ये रहता है कि वॉश होने के बाद भी आपकी मशीन को दिक्कत नहीं होगी।
बिकॉज़ ये सबसे अच्छा तरीका है बेड के कंबल को वॉश करने का। लोग डायरेक्ट ऐसे ही फेंक देते हैं, जैसे अपना सीधे गोल मोल करके उसको फेंक देते हैं, जिससे कि वाशिंग मशीन अनबैलेंस ज़्यादा होती है और ख़राब होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। ठीक है, जैसे ही आप इसको फोल्ड करेंगे राउंड शेप के अंदर, जहाँ पर मैं आपको फ़ोटो दिखा रहा हूँ, देखिए इस कोने पे, यहाँ पे आपको फ़ोटो एक दिख जाएगी। तो इसके अंदर आपने इस तरह से फोल्ड करके कंबल को डालना है मशीन में, जिससे कि आपकी मशीन अनबैलेंस नहीं होगी। अनबैलेंस नहीं होगी तो आपकी मशीन ख़राब नहीं होगी। और डबल बेड का कंबल ज़्यादा गंदा नहीं होता, उसमें ज़्यादा डस्ट नहीं होती, तो उसकी डस्ट ऐसे भी बड़े आराम से बहुत बढ़िया तरीके से निकल जाएगी। दोनों काम आपके हो जाएंगे, आपका बेड का कंबल भी वॉश हो जाएगा और मशीन में भी कोई दिक्कत नहीं आएगी।
सो, दोस्तों आई होप सबको वीडियो समझ में आ गया होगा, पसंद आया होगा। कमेंट करके बताना आपको वीडियो कैसा लगता है। सो, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बड़ी मेहनत से हम वीडियो बनाते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। सो, मिलते हैं किसी नए प्रोडक्ट की नए डेमो के साथ, तब तक गुड बाय।